मंदिर का मतलब होता है मानसिक गुलामी और मार्ग, लेकिन शिक्षा का मंदिर होता है जो है जीवन का प्रकाश। ये लाइन बल्कि कोई और नहीं, राजद के विधायक फतेह बहादुर सिंह ने लिखा है। एक बार फिर से हिंदू देवी देवताओं पर जिस तरीके से उन्होंने हाल के दिनों में विवादित बयान दिया था, एक बार फिर से पोस्टर के जरिए भी उन्होंने हिंदू देवी देवता और मंदिर पर सवाल खड़े किए। चलिए, इस वक्त जो पोस्टर लगा है वो पोस्टर कहीं और नहीं बल्कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव यानी राबड़ी देवी के आवास 10 सर्कुलर रोड के ठीक सामने, यानी उनके आवास के ठीक सामने एक बड़ा सा पोस्टर लगा है और पोस्टर में ऐसी बातें लिखी है जो 22 जनवरी को यानी राम मंदिर का उद्घाटन होना है एक तरफ, तो दूसरी ओर फतेह बहादुर सिंह ने ये लाइन लिखकर एक बार फिर से सुर्खियों में आ गए। लगातार जिस तरीके से महागठबंधन के तमाम नेताओं के द्वारा हिंदू देवी देवताओं के द्वारा पर हमला किया जा रहा है, हिंदू देवता देवी देवताओं पर सवाल खड़ा किया जा रहा है और ऐसे में कहीं ना कहीं इसको लेकर एक बार फिर से उन्होंने बड़ा पोस्टर लगाकर बिहार में सियासत को गर्म कर दिया है। ये राबड़ी आवास के ठीक सामने पोस्टर लगाया गया है और ठीक उसके बगल में मुख्यमंत्री का आवास है जहां पर एक अन्य मार्ग है, दूसरी ओर एक अन्य मार्ग और ती, दस सर्कुलर रोड, यानी ठीक उसके सामने ये पोस्टर लगाया गया है। बशर्ते ये लाइन जो लिखा गया है, ये लाइन जो है फूले बाई की जयंती होनी है और उनका लाइन ये लिखा हुआ है सावित्री बाई फूले का, और लेकिन उनके बहाने फतेह बहादुर सिंह ने एक बार फिर से हिंदू देवी देवता पर और मंदिर पर सवाल उठाए हैं। चलिए हम ये लाइन आपको एक एक कर पढ़कर बताते हैं कि उन्होंने आखिर क्यों लिखा है, इसके पीछे की वजह क्या है। चलिए आ जाइए लाइन पर। मंदिर का मतलब है मानसिक गुलामी का मार्ग और स्कूल का मतलब होता है जीवन में प्रकाश का मार्ग। जब मंदिर की घंटी बजती है तो हमें संदेश देती है कि हम अंधविश्वास, पाखंड और मूर्खता और अज्ञानता की ओर बढ़ रहे हैं। ले और जब स्कूल की घंटी बजती है तो यह संदेश मिलता है कि हम तर्कपूर्ण ज्ञान और वैज्ञानिकता प्रकाश की ओर बढ़ रहे हैं। तब अब तय करना है कि आप किस ओर जा रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं राम मंदिर का जो 22 जनवरी को उद्घाटन होना है उससे ठीक पहले ये पोस्टर को लगाकर फतेह बहादुर सिंह ने बड़ा हमला किया है। ये कार्यक्रम भले जो फूले बाई जयंती जो मनाई जा रही है वो बिहार के रोहतास डिस्ट्रिक्ट में होनी है, डिहरी ऑनसोन में होनी है, डिहरी पहाड़ मैदान में होनी है, दिन के 11 बजे और 7 जनवरी को होनी है। लेकिन ये पोस्टर पटना में लगाकर कहीं ना कहीं उन्होंने एक बार फिर से जो है विवादित बयान दे दिया है, विवादित बातें कह दी है। यानी सावित्रीबाई फूले की जयंती के बहाने बिहार की सियासत जो है अब मंदिर और स्कूल पर टिकी हुई है। यानी 22 जनवरी को एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर फतेह बहादुर सिंह मंदिर की घंटी पर सवाल उठा रहे हैं और जो है स्कूल की घंटी पर उन्होंने कहा है कि चुनना आपको है कि आप ज्ञान के प्रकाश की ओर जा रहे हैं कि अंधविश्वास और पाखंड और मूर्खता की ओर जा रहे हैं, ये दोनों तय करना आपको है। यानी लोकसभा चुनाव से ठीक पहले इन्होंने एक बार फिर से विवादित पोस्टर लगाकर बिहार की जो है सियासत को गर्म कर दिया है। मंदिर और स्कूल पर अब सियासत होनी शुरू हो गई है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहें live India har pal के लिए।